नमस्कार। क्या पाकिस्तान विरोधी बयानबाजी भारत के चुनावों को प्रभावित करेगी? हालांकि भारत के चुनावों के दौरान पाकिस्तान विरोधी भावनाएं अभी तक भड़की नहीं हैं, लेकिन कोई शक नहीं कि Kashmir में वर्षों से चल रहे पाकिस्तान प्रायोजित आतंकवाद के बाद यह भारत के लिए एक भावनात्मक मुद्दा बना हुआ है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता मणिशंकर अय्यर द्वारा की गई विवादास्पद टिप्पणियों वाला पुराना वीडियो फुटेज हाल ही में फिर से सामने आया है, जिससे भारत में चुनाव के अंतिम दो चरणों के दौरान पाकिस्तान का मुद्दा गर्मा गया है। फुटेज में मणिशंकर अय्यर ने पाकिस्तानियों को भारत की सबसे बड़ी संपत्ति बताया और सिफारिश की कि भारत को पाकिस्तान के साथ बातचीत फिर से शुरू करनी चाहिए। उनके विचार जम्मू और Kashmir के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने भी दोहराए। वीडियो के पुनः सामने आने से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी भाजपा के नेताओं को चुनावी मौसम में कांग्रेस पार्टी को पाकिस्तान के प्रति नरम बताने का अवसर हाथ लग गया। पिछले हफ्ते बिहार में एक रैली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीखे हमले में कहा था, अगर पाकिस्तान ने चूड़ियां नहीं पहनी हैं तो हम उन्हें चूड़ियां पहना देंगे। उनके पास आटा नहीं है, उनके पास बिजली नहीं है। अब मुझे पता चला है कि उनके पास चूड़ियों की भी कमी है। प्रधानमंत्री मोदी कह चुके हैं कि आतंकवाद से निपटने के लिए उनकी सरकार के दृष्टिकोण में कांग्रेस के शासनकाल की तुलना में व्यापक परिवर्तन आया है। महाराष्ट्र के लातूर निर्वाचन क्षेत्र में एक चुनावी रैली में उन्होंने कहा, कांग्रेस सरकार के दौरान समाचारों की सुर्खियां यह थीं कि भारत ने आतंकवादी गतिविधियों के बारे में पाकिस्तान को एक और डोजियर सौंपा है और आज भारत डोजियर नहीं भेजता। आज भारत आतंकवादियों को उनकी ही धरती पर मार गिराता है। 2008 के मुंबई आतंकवादी हमलों और 2019 में सीआरपीएफ पर पुलवामा हमले सहित Kashmir में सीमापार आतंकवाद और पाकिस्तान प्रायोजित उग्रवाद को झेलने के वर्षों बाद यह भारतीय मानस पर एक अमिट निशान छोड़ गया है। इस पृष्ठभूमि में मणिशंकर अय्यर और डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की टिप्पणियां विवादास्पद और घोर निंदनीय हैं। मालूम हो कि 2019 में जब नरेंद्र मोदी ने लगातार दूसरी बार जीत हासिल की तो भाजपा का अभियान पाकिस्तान पर काफ़ी हद तक केंद्रित था, जो उस समय एक महत्वपूर्ण चुनावी मुद्दा था।
भारत ने जवाब में पाकिस्तान के बालाकोट में एयर स्ट्राइक करके आतंकवादियों को मार गिराया। कह सकते हैं कि वर्तमान चुनावी चर्चा पाकिस्तान नीति से अधिक राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे पर केंद्रित है। 2019 में पुलवामा आत्मघाती हमले के जवाब में भारत के बालाकोट हवाई हमलों के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में एक मजबूत राष्ट्रीय सुरक्षा आधारित अभियान देखा। इस बार हम कोई तुलनात्मक राष्ट्रीय सुरक्षा मुद्दा नहीं देखते हैं, सिवाय इसके कि इस बार सत्ताधारी सरकार अपनी Kashmir और पाकिस्तान दोनों नीतियों का श्रेय लेने का दावा कर रही है और यह उचित दावा किया जा सकता है कि बालाकोट एयर स्ट्राइक ने आतंकवाद के खिलाफ विश्वसनीय प्रतिरोध स्थापित किया और अनुच्छेद 370 को हटाने से जम्मू Kashmir शांति के रास्ते पर चल पड़ा। हाल ही में चुनावी रैलियों में भाजपा नेताओं, गृह मंत्री अमित शाह और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस बात पर जोर दिया कि पुनः निर्वाचित होने वाली भाजपा सरकार पाकिस्तान अधिकृत Kashmir पीओके को वापस लेने का अतिरिक्त कदम उठाएगी। उनके बयान हाल ही में पाकिस्तान अधिकृत Kashmir के कई हिस्सों में गंभीर आर्थिक संकट के बीच खाद्य और ऊर्जा की बढ़ती कीमतों को लेकर हुए हिंसक विरोध प्रदर्शनों की प्रतिक्रिया में थे। स्पष्ट रूप से पीओके को पुनः प्राप्त करना कोई तात्कालिक मुद्दा नहीं है, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी पाकिस्तान के साथ टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट को बदलने में सफल रहे हैं। इस अभियान के माध्यम से प्रधानमंत्री और उनके मंत्रिमंडल के सहयोगियों ने पाकिस्तान में घुसकर आतंकवादियों को निशाना बनाने की अपनी नई इच्छा का प्रदर्शन किया है। भारतीय नेताओं द्वारा दिए गए विभिन्न बयानों पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए पाकिस्तान के विदेश कार्यालय ने कहा कि ये चुनावी लाभ के लिए अति राष्ट्रवाद का जानबूझकर फायदा उठाने की मंशा को प्रकट करते हैं। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।